हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है computer warriors यूट्यूब चैनल पे। जैसा आप सभी को पता है, आज हम लोग passport size फ़ोटो बनाना सीखेंगे। इसका एक रिव्यू मैंने प्रीवियस लेक्चर में दे चुका हूँ, पर आज मैं डिटेल एक्सप्लेनेशन दूंगा कैसे कैसे सारे मेजर स्टेप्स लेने हैं, कैसे इस passport size फ़ोटो को क्रिएट करना है। तो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे आपका फ़ोटोशॉप ओपन हो चुका है। अब इसमें हम एक फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे, उसका बैकग्राउंड चेंज करेंगे, then passport size photo बनाने का स्टेप बताऊंगा। तो फ़ोटोशॉप में आने के बाद हम लोग उस पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे जिसका हमें passport size फ़ोटो बनाना है। तो मैं किसी एक पिक्चर को ले लेता हूँ, फॉर एग्जांपल मैंने ये पिक्चर ले लिया है, ठीक है। अब इसको देखिए, ये पहले रोटेट है, इसको हम लोग रोटेट करेंगे। इमेजेस मेन्यू में जाएंगे और यहाँ पे देखिए रोटेट है, इसमें एक बार रोटेट कर देंगे। ये है हमारा इमेज। इस फोटो को हम लोग passport size में एंट्री करेंगे, ठीक है। और सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, क्रॉप टूल के मदद से पिक्चर को क्रॉप करेंगे। ये देखिए साइज देखिए 3.5 सेंटीमीटर और हाइट 4.7 सेंटीमीटर, ठीक है। रेजोल्यूशन 72, आप चाहे तो इसको 300 भी कर सकते हैं, ओके। और यहाँ पे पिक्सल सेंटीमीटर में रहेगा। ना हम लोग क्या करेंगे, एक passport size का क्रॉप लेंगे। मेरे पास passport size के लिए कोई बढ़िया बढ़िया फ़ोटो नहीं था जिसमें हम स्ट्रेट देख रहे हो, और मैं खुद के लिए ही रोल मॉडल हूँ, मतलब मुझे मॉडलिंग पसंद है तो मैं अपने ही फ़ोटोज़ को ज़्यादा एडिट करना प्रीफर करता हूँ। ओके, अब एंटर करेंगे, ये देखिए हमारा क्रॉप हो गया। कंट्रोल प्लस प्लस है, इसको जूम कर लेंगे। अब इस फोटो का हमें बैकग्राउंड चेंज करना है। अगर आप चाहे कि इसका आप लोग कलर वगैरह चेंज करें तो कंट्रोल एम प्रेस करेंगे, यहाँ से आप लोग आरजीबी कलर वगैरह सेट कर सकते हैं। यहाँ से मैं करके दिखाता हूँ, ये देखिए। अब बैकग्राउंड के लिए हम लोग किसका यूज़ करेंगे, polygonal lasso tool. Background cut करना है ना। और एक मेजर बात, यहाँ पे जो फेडर रहेगा, फेडर जीरो रहेगा, क्योंकि हमें फेड नहीं करना, बैकग्राउंड हमें एक्यूरेट कट करना है, फेड नहीं करना है, तो फेडर जीरो रहेगा। स्पेस बार दबा के आप इसे अप एंड डाउन कर सकते हैं पिक्चर को, अगर आपको कट करने में दिक्कत हो तो। स्पेस बार दबाएंगे आप अप एंड डाउन कर सकते हैं। स्पेस बार दबाइए, ये देखिए हैंड सिंबल आया। अगर कहीं ज़्यादा अंदर घुस जाता है या बाहर निकल जाता है तो आप बैक स्पेस से या डिलीट बटन से आप इसे नॉर्मल कर सकते हो। प्रैक्टिस अगर इसमें आप करिएगा ना तो एक नंबर एडिट कर पाइएगा, ठीक है। मैं ज़्यादा इसमें प्रैक्टिस वगैरह किया नहीं हूँ, इसलिए मैं थोड़ा अगर आपके गेम लेवल के हिसाब से बोले तो बॉट वाइज एडिट कर पा रहा हूँ, क्योंकि मुझे बहुत सारे लेक्चर्स बनाने पड़ते हैं, खुद के लिए भी पढ़ना पड़ता है, तो उतना टाइम नहीं मिल पाता एडिटिंग करने के लिए। जब मैं सीख रहा था ना तब मैंने बहुत सारा एडिट किया था, तभी मैंने बहुत टाइम दिया था एडिटिंग में। फिर धीरे धीरे जब ये सब छूटते गया तो फिर छूट गया। आपको तो पता है जब कोई चीज़ छूट जाता है तो फिर से उसे स्टार्ट करने में बड़ा टाइम लग जाता है। ठीक है, कंट्रोल माइनस इसको थोड़ा छोटा करेंगे और इसको पूरा कट कर लेंगे। ये देखिए हमारा बैकग्राउंड कट हो चुका है। बैकग्राउंड कट होने के बाद हम लोग कलर को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, कंट्रोल एक्स से कट करेंगे। ये देखिए हमारा बैकग्राउंड तैयार। ओके, स्मार्ट लग रहा हूँ मैं। कैसे कट किए? बैकग्राउंड एरिया को सेलेक्ट करने के बाद हम लोग ये देखिए ये बैकग्राउंड कलर का काम करता है, ठीक है। ये जो भी कलर रहेगा बैकग्राउंड आपका वही कलर में आएगा। तो ये बैकग्राउंड कलर हम लोगों ने ब्लू रखा, ठीक है, ब्लू रखा। ब्लू रखने के बाद जो बैकग्राउंड था उसको मैंने कट कर दिया। कैसे? कंट्रोल प्लस एक्स से। कंट्रोल जेड से वापस बाहर जाएंगे, कंट्रोल प्लस एक्स प्रेस करेंगे तो ये देखिए कट हो जाएगा। और किस कलर में कन्वर्ट हो जाएगा? जो कलर आपका यहाँ पे इस कलर में सिलेक्टेड रहेगा, सेकेंड वाले कलर में। ओके, उसके बाद हम लोग कंट्रोल ऐसे सेलेक्ट ऑल करेंगे, फिर एडिट में जाएंगे। एडिट में जाने के बाद स्ट्रोक में जाएंगे। स्ट्रोक क्या काम करता है? आपके साइड बैकग्राउंड देने का काम करेगा। ये जो आपके साइड साइड सेलेक्टेड है ना एरिया, उसी में साइड बैकग्राउंड देने का काम करेगा। यहाँ पे विथ रख देंगे थ्री, आप जो भी डाल सकते हैं, एंटर कर देंगे। साइड साइड में बॉर्डर आ गया, मैंने विथ रख दिया था टेन, ठीक है। ये साइड साइड में बॉर्डर आ गया, इसको अच्छे से देखिए। ये हमारा passport size photo बनकर तैयार हो गया, ठीक है। तो ये हमारा passport size photo बनकर तैयार हो गया। अब हम इसे करेंगे मिनिमाइज और एक नया पेज लेंगे। क्यों? अगर उसे प्रिंट भी तो करना है ना। कंट्रोल एन से एक न्यू पेज लेंगे और पेज का साइज क्या रहेगा? ए फोर साइज। क्यों सर ए फोर साइज? क्योंकि आप लोगों ने जनरली देखा होगा फोटोशॉप या फिर आप साइबर कैफे में कि जो भी पिक्चर जनरली जो भी साइज ऑफ पिक्चर यूज़ किया जाता है passport size picture को प्रिंट करने के लिए जनरली ए फोर साइज पेपर रहते हैं। तो हम लोगों ने ए फोर साइज पेपर लिया ताकि प्रिंटर में आराम से प्रिंट हो सके, ठीक है। जनरली ये कोई फिक्स मेथड नहीं है, आप किसी भी तरह से ले सकते हैं। अब यहाँ से हम लोग कंट्रोल अल्ट उठा के कॉपी कर देंगे। ओके, अब इसे हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल अल्ट से एक और इसका कॉपी बनाएंगे, इसको यहाँ सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। फिर कंट्रोल अल्ट से इसका एक और कॉपी बनाएंगे, इसको यहाँ सेलेक्ट करेंगे। Then control shift ई से हम लोग क्या करेंगे, ये देखिए जो तीनों चारों लेयर है ना, इस चारों लेयर को मर्ज करेंगे। किसकी मदद से? कंट्रोल शिफ्ट ई से। ये देखिए मर्ज हो गया। अब कंट्रोल अल्ट से इस लेयर को वापस हम लोग दूसरे लेयर में कन्वर्ट कर सकते हैं। फिर कंट्रोल अल्ट से इस लेयर को कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर कंट्रोल जेड करके इस लेयर को भी कंट्रोल शिफ्ट ई से मर्ज कर देंगे। Then control alt से ये पूरा लेयर उठा के आप यहाँ रख सकते हो, ठीक है। ये देखिए हमारा passport size photo बन के तैयार हो गया। हाउस I look, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग passport size photo बना के तैयार कर देंगे। सिंपली हमें साइज याद रखना है passport size photo का 3.5 सेंटीमीटर विड्थ एंड 4.7 हाइट, ठीक है। वेरी कर सकता है थोड़ा ऊपर नीचे, अगर ज़्यादा छोटा बनाना है तो थोड़ा हाइट एंड विड्थ कम कर देंगे। Then simply आपको बैकग्राउंड को कट करना है with the help of polygonal lasso tool. Then फिर हम लोग बैकग्राउंड को कलर ब्लू करेंगे, आप चाहे अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर कर सकते हैं। देन हम लोग क्या करेंगे, एडिट में जाएंगे, स्ट्रोक का यूज़ करेंगे और हम लोग इसका विथ टेन पिक्सल कर देंगे ताकि जो बैकग्राउंड, जो ये स्क्वायर शेप में जो ब्लैक कलर गया है वो ब्लैक बॉर्डर में कन्वर्ट हो जाए। उस कन्वर्ट करने से पहले उसको सेलेक्ट कर लेंगे इस पिक्चर को, इस पिक्चर के बॉर्डर को, तब जाके वो अप्लाई हो सकेगा, ठीक है। देन हम लोग क्या करेंगे, simply A four size paper लेंगे या फिर जिस साइज ऑफ पेपर में आपको प्रिंट करना है उस साइज का पेपर लेके उसमें इस टाइप से आप लोग सेट कर देंगे। सेट करने के बाद सिंपली कंट्रोल पी प्रेस करेंगे तो ये प्रिंट हो जाएगा। यहाँ पे आप चाहे तो आप एडजस्ट कर सकते हैं कुछ ना कुछ। देन प्रिंट में ओके करेंगे तो ये प्रोसीड करिएगा तो ये प्रिंट तैयार हो जाएगा। फिलहाल मेरे पास तो प्रिंटर है तो मैं इसे पीडीएफ में ही कन्वर्ट कर देता हूँ। ये देखिए प्रिंटिंग स्टार्ट, किसी नाम से मैं इसको पीडीएफ में सेव कर देता हूँ। ये देखिए हमारा वर्क कंप्लीट हो गया। तो ऐसे हम लोग फोटोशॉप बनाना सीखेंगे। तो ऐसे हम लोग फोटोशॉप में passport size photo बनाना सीखते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए लेक्चर के साथ, नई कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।